नमस्कार, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Pariksha World के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों UPSSSC PET 2021 के लिए हम जो जीएस का टेस्ट स्टार्ट किए हुए हैं उसका जो भाग चार है उसको आज हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज का हमारा जो भाग चार है इसमें हमने कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्नों को सम्मिलित किया हुआ है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आपको बताना है, मकदूनिया का वह कौन सा शासक था जो अशोक का समकालीन था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो मकदूनिया का शासक था, इसका नाम था एंटोगॉन। क्या नाम था इसका? तो इस शासक का नाम था एंटीगॉन गोंटास। एंटीगॉन इस प्रकार लिखाएगा आपका, एंटी एंटीगॉन गोंटास। तो यह मकदूनिया का शासक था तथा यह अशोक का समकालीन था। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, एंटीगॉन गोंटास। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला है, इसमें से कौन मनुस्मृति का टीकाकार है आपको बताना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो दिए गए ऑप्शंस में से मनुस्मृति का टीकाकार कौन है? तो दिए गए ऑप्शंस में से मनुस्मृति के प्रसिद्ध टीकाकार है मेधातिथि, इनका नाम है मेधातिथि। ये जो है मनुस्मृति के प्रसिद्ध टीकाकार हैं। इसके अलावा कुछ अन्य व्यक्ति भी हैं जिनके द्वारा मनुस्मृति का टीकाकार किया गया था, जिनमें से एक प्रमुख, एक प्रमुख व्यक्ति हैं कुल्लुक भट्ट, इनका नाम है कुल्लुक भट्ट, इनके द्वारा भी टीकाकार किया गया था इस मनुस्मृति का। इसके अलावा गोविंदराज, गोविंदराज ने भी टीकाकार किया था मनुस्मृति का। तो ये तीन इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं जिनके, जिनको आपको याद रखना है, मेधातिथि, कुल्लुक भट्ट, गोविंदराज, इन तीनों के द्वारा जो है मनु, मनुस्मृति का टीकाकार किया गया था। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके बाद अगला है, और मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड प्रस्ताव किससे संबंधित था? तो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड प्रस्ताव जो था यह संवैधानिक सुधार से संबंधित है, यानी कि ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है। जो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार था यह संवैधानिक सुधारों से संबंधित है, यानी कि ऑप्शन आपका जो डी है बिल्कुल सही हो जाएगा। जो है भारत शासन अधिनियम जो 1919 था, आप याद देखिएगा, जो भारत शासन अधिनियम 1919 था इसको हम मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम के नाम से भी जानते हैं, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला है, भारत छोड़ो आंदोलन के समय भारत का वायसराय कौन था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो 1942 में जब भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत की गई थी तो उस समय भारत का वायसराय था लॉर्ड लिनलिथगो, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, लॉर्ड लिनलिथगो। और भारत छोड़ो आंदोलन के समय भारत का वायसराय था। अगला प्रश्न है, किसके सुझाव पर भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया था? Very very important.
तो किसके सुधारों मतलब किसके सुझाव पर जो है, किसके सुझाव पर साइमन कमीशन से भारतीयों को बाहर रखा गया था? तो लॉर्ड इरविन के, यानी कि ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है, लॉर्ड इरविन के सुझाव पर जो है भारतीयों को जो है साइमन कमीशन से बाहर रखा गया था। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा यह जो साइमन कमीशन था इसको व्हाइट मैन कमीशन के नाम से भी हम जानते हैं। आप याद देखिएगा, साइमन कमीशन को व्हाइट मैन कमीशन के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इसमें एक भी भारतीय सदस्य नहीं थे, केवल इसमें अंग्रेज सदस्य थे, जिस कारण से इस कमीशन का भारत में बहुत ज़्यादा विरोध भी किया गया था। तथा विरोध करते वक्त जब साइमन कमीशन भारत आया था तो साइमन कमीशन का विरोध करते वक्त ही लाला लाजपत राय की मृत्यु भी हो जाए हो गई थी। लाठियों लाठियों के द्वारा जो लाठी चार्ज किया गया था उस समय, जब भारत के द्वारा, भारत के व्यक्तियों के द्वारा जो साइमन कमीशन का विरोध किया जा रहा था, तो उस समय विरोध में लाला लाजपत राय भी विरोध कर रहे थे, तो उसी समय पुलिस के द्वारा लाठी चार्ज कर दिया जाता है अंग्रेजों के द्वारा, तो, तो उसी लाठी चार्ज के चलते ही लाला लाजपत राय के सर पर चोट लग जाती है, जिस कारण से लाला लाजपत राय की मृत्यु भी हो जाती है साइमन कमीशन का विरोध करते वक्त। आप इसे याद देखिएगा। तथा 1928 को जो है साइमन कमीशन भारत आया था, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके बाद अगला है, निम्नलिखित में से किसके किसने जो है प्रसिद्ध चटगांव शस्त्रागार धावे को आयोजित किया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो जो चटगांव शस्त्रागार धावा था यह आयोजित किया गया था सूर्य सेन के द्वारा, यानी कि ऑप्शन आपका जो है सी बिल्कुल सही हो जाएगा। सूर्य सेन के द्वारा जो है प्रसिद्ध चटगांव शस्त्रागार धावा आयोजित किया गया था, तो ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, सूर्य सेन। अगला प्रश्न है, और निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं आपको बताना है। तो इसमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो आइए देख लेते हैं। तो पहला जो कांग्रेस का यहाँ पे अधिवेशन दिया गया है अठारह सौ सत्तासी कांग्रेस का अधिवेशन मद्रास में आयोजित किया गया था। आप ध्यान दीजिएगा, अठारह सौ सत्तासी में कांग्रेस का जो अधिवेशन था यह मद्रास में आयोजित किया गया था। इसकी अध्यक्षता की थी बदरुद्दीन तैयब जी ने। किसने? तो मद्रास का जो कांग्रेस अधिवेशन था इसकी अध्यक्षता की थी बदरुद्दीन तैयब जी ने, जो कि प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष भी थे कांग्रेस के थे। इसे आप ध्यान दीजिएगा। वहीं अगर हम अठारह सौ अट्ठासी के कांग्रेस अधिवेशन की बात करें तो इसका आयोजन किया गया था अठारह सौ अट्ठासी में इलाहाबाद में, तथा इसकी अध्यक्षता की थी जॉर्ज यूले ने। किसने? तो जॉर्ज यूले ने जो है इस इलाहाबाद अधिवेशन की अध्यक्षता की थी तथा यह प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष भी था। तो इसे आप याद रखिएगा, प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष था जॉर्ज यूले, जिसके द्वारा कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी इलाहाबाद में अठारह सौ अट्ठासी में। तो ये दोनों अधिवेशन आपके इंपॉर्टेंट है। मद्रास मद्रास जो अधिवेशन था अठारह सौ सतासी में। इसमें प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बने थे कांग्रेस के बदरुद्दीन तैयब जी। तथा अठारह सौ अट्ठासी का जो कांग्रेस अधिवेशन हुआ था इलाहाबाद में, इसमें प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष बना था जॉर्ज यूले। तो ये दोनों आप याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद 1890 का जो कांग्रेस अधिवेशन हुआ था यह कलकत्ता में हुआ था फिरोज शाह मेहता की अध्यक्षता में। और अठारह सौ बानवे का जो कांग्रेस अधिवेशन हुआ था यह आपका हुआ था इलाहाबाद में, न कि मुंबई में। तो यहाँ पे इलाहाबाद होगा। तो इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो इसकी अध्यक्षता की थी डब्ल्यू सी बनर्जी ने। तो ये चौथा वाला जो आपका जोड़ी था वह गलत दिया गया था। अठारह सौ बानवे का जो कांग्रेस अधिवेशन था यह इलाहाबाद में आयोजित किया गया था। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके बाद अगला है, आप ध्यान दीजिएगा, अगला प्रश्न है यहाँ पे एक तरफ परमाणु विद्युत संयंत्र दिए गए हैं और एक तरफ राज्य दिए गए हैं। तो इसमें से आपको बताना है कौन सुमेलित करना है आपको। तो आइए देख लेते हैं इसको। तो काकरापारा आपको कहाँ पे मिलेगा? तो काकरापारा आपको गुजरात में मिलेगा। तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, और दो हो जाएगा इसका यहाँ पे, यानी कि ए का आपका हो जाएगा दो। इसके बाद कैगा आपको कहाँ मिलेगा? तो कैगा आपको मिलेगा कर्नाटका में, तो आपका बी का हो जाएगा एक हो जाएगा। इसके बाद रावत भाटा आपको मिलेगा कहाँ पे? राजस्थान में, तो आपका सी का तीन हो जाएगा। इसके बाद नरोरा जो और संयंत्र है ये आपको मिलेगा उत्तर प्रदेश में, तो डी का आपका चार हो जाएगा। इस प्रकार से काकरापारा आपका हो जाएगा, गुजरात में है काकरापारा। कैगा आपको मिलेगा कर्नाटका में, रावत भाटा आपको मिलेगा राजस्थान में और नरोरा आपको मिलेगा उत्तर प्रदेश में। तो इसे आपको ध्यान देना है। अगला प्रश्न है, श्री हरिकोटा द्वीप किसके निकट अवस्थित आपको बताना है। तो श्री हरिकोटा जो द्वीप है आंध्र प्रदेश में पुलिकट झील के निकट अवस्थित है। तो आप इसे याद रखिएगा, पुलिकट झील के निकट अवस्थित है आंध्र प्रदेश में श्री हरिकोटा द्वीप। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके बाद अगला है, यहाँ पे कुछ संस्थान दिए गए भारतीय फसलों, मतलब भारतीय संस्थान कुछ हैं फसलों के और उनकी स्थिति दी गई है, तो आपको इनकी लोकेशन को बताना है और उनको सुमेलित करना है। तो आइए देख लेते हैं। तो I I V R, I I V R का मतलब होता है Indian Institute of Vegetable Research. पहले का क्या हो जाएगा, फुल फॉर्म में लिखते चलिएगा। I I I I V R का मतलब होता है आपका Indian Institute of Vegetable Research. यह कहाँ पे आपको मिलेगा? तो यह आपको मिलेगा वाराणसी में, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। वहीं I R P R का मतलब क्या होता है? तो Indian Institute of Pulses Research, यानी कि भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान यहाँ पे पूछा जा रहा है। आई I P R का मतलब क्या हो गया? भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान। यह कहाँ पे आपको मिलेगा? तो यह आपको मिलेगा कानपुर में, कानपुर में। इसके बाद आई I S R, इसका मतलब होता है Indian Institute of Sugar Cane Research, यानी कि भारतीय और गन्ना अनुसंधान संस्थान आपको मिलेगा कहाँ पे? तो लखनऊ में मिलेगा। I I S R, I I S R यानी कि गन्ना अनुसंधान संस्थान आपको मिलेगा कहाँ पे? तो लखनऊ में आया आपको मिलेगा। इसके बाद आपको मिलेगा I I H R. I I H R का मतलब होता है हॉर्टिकल्चर रिसर्च। क्या हो जाएगा?
आई I H R का मतलब होता है हॉर्टिकल्चर रिसर्च। ये आपको मिलेगा कहाँ पे? तो बेंगलुरु में। कहाँ मिलेगा? तो बेंगलोर में आपको मिलेगा हॉर्टिकल्चर रिसर्च। तो ये चारों आपको याद रखना है। Indian Institute of Vegetable Research आपको मिलेगा वाराणसी में। इसके बाद इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ पल्सेज यानी कि दलहन रिसर्च मिलेगा आपको कानपुर में। अब उसके बाद आपको मिलेगा sugar cane research I I S R आपको मिलेगा लखनऊ में। इसके बाद आई I H R यानी कि Indian Institute of Horticulture Research आपको मिलेगा बेंगलुरु में। तो ये चारों लोकेशन आपको याद रखनी है, यहाँ से आपके एग्जाम में डेफिनेटली एक प्रश्न देखने को मिल सकता है। तो ये चीज़ आपको कंफर्म हो गई होगी। या जो दसवां प्रश्न है इसकी लोकेशन आपको याद रखनी है आई आई वी आर यानी कि वेजिटेबल रिसर्च आपको मिलेगा कहाँ पे? वाराणसी में आपको मिलेगा वेजिटेबल रिसर्च। उसके बाद दलहन रिसर्च आपको मिलेगा कहाँ पे? तो दलहन रिसर्च आपको मिलेगा कानपुर में। इसके बाद I I S R sugar cane research आपको मिलेगा लखनऊ में। उसके बाद आपको आई I H R यानी कि हॉर्टिकल्चर रिसर्च आपको मिलेगा बेंगलुरु में। तो ये चारों लोकेशन आपको याद रखनी है। अगला है प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है आपको बताना। यहाँ पे एक तरफ आपको यहाँ पे संगठन दिए गए हैं विश्व के और एक तरफ आपको दिए गए हैं उनकी हेड क्वार्टर। तो आपको बताना इसमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो आइए इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो पहला हमारा विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि यहाँ विश्व व्यापार संगठन यहाँ पे सॉरी, तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर आप लोगों का जिनेवा स्विट्जरलैंड में, जो कि बिल्कुल सही है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का हेडक्वार्टर मिलेगा न्यूयॉर्क में, जो कि बिल्कुल ही गलत है। यह होगा आपका वॉशिंगटन डीसी में। यहाँ कहाँ पे होगा? तो वॉशिंगटन डीसी में आपको मिलेगा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का हेडक्वार्टर। तो यह ऑप्शन भी आपका गलत दिया गया था। सार्क का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा काठमांडू में, यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा ब्रुसेल्स में। तो ऑप्शन बी आपका गलत दिया गया था। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा वॉशिंगटन डीसी में। तो ये चारों सही सुमेलित हो गए, इनको आपको याद रखना है। इसके बाद कांग्रेस के कानपुर अधिवेशन 1925 की अध्यक्षता निम्न में से किसके द्वारा की गई थी? तो कांग्रेस का जो कानपुर अधिवेशन हुआ था 1925 में, इसकी अध्यक्षता की गई थी सरोजिनी नायडू के द्वारा, तथा यह प्रथम भारतीय महिला थी जिनके द्वारा कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी। आपको याद रखना है, प्रथम भारतीय महिला की यहाँ पे बात हो रही है, तो ये प्रथम भारतीय महिला थी जिनके द्वारा कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी कानपुर में 1925 में। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। वहीं अगर हम प्रथम महिला की सिर्फ बात करें, भारतीय छोड़ दें, प्रथम महिला की बात करें तो एनी बेसेंट प्रथम महिला हो जाएंगी जिनके द्वारा 1917 का कांग्रेस का अधिवेशन कलकत्ता में आयोजित किया गया था, जो उसकी अध्यक्षता की गई थी। तो इसे आपको याद रखना, अगर प्रथम महिला आपसे पूछ ले तो एनी बेसेंट आपका आंसर हो जाएगा, और प्रथम भारतीय महिला पूछ ले जिनके द्वारा कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी तो आपका राइट आंसर हो जाएगा सरोजिनी नायडू। तो दोनों आपको याद रखना है, दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। अगला आपका है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की टीका टिप्पणी पर उचित कार्रवाई की अंतिम जिम्मेदारी किसकी होती है? Very very important.
तो सीएजी की टीका टिप्पणी पर उचित कार्रवाई की अंतिम जिम्मेदारी किसकी होती है? तो संसद की, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही, संसद यानी कि पार्लियामेंट। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं आपको बताना है। तो दिए गए ऑप्शंस में से सही सुमेलित कौन सा नहीं है, आइए देख लेते हैं। तो आपका जो यहाँ पे माउंटबेटन योजना दी गई है यह 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को थी, जो कि बिल्कुल ही सही है यह डेट। इसके अलावा क्रिप्स मिशन कब भारत आया था? तो क्रिप्स मिशन 1944 में नहीं, 1942 में भारत आएगा तो आया था, तो ऑप्शन आपका बी गलत है। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना उन्नीस सौ उनतालीस में की गई थी, किसके द्वारा? तो सुभाष चंद्र बोस के द्वारा, तो यह बिल्कुल सही है। सी राजगोपालाचारी योजना कब आई थी? तो 1944 में, तो यह भी बिल्कुल सही है। सी राजगोपालाचारी योजना आई थी 1944 में। तो ये सभी आपके सुमिलित हो गए हैं, इनको आपको याद रखना है। अगला आपका प्रश्न है, पीसी महान महालनोबिस का नाम किससे जुड़ा हुआ है, कौन सी पंचवर्षीय योजना से जुड़ा हुआ है? तो पीसी महालनोबिस का जो नाम है यह द्वितीय पंचवर्षीय योजना से जुड़ा हुआ है, तो राइट आंसर आपका जाएगा द्वितीय पंचवर्षीय योजना से जुड़ा हुआ है पीसी महालनोबिस का नाम। तो आप इसे याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तथा ये जो पीसी महालनोबिस है आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि इनका जो जन्म दिवस होता है भारत में किस रूप में मनाया जाता है, आपके एग्जाम में यह पूछा जा सकता है। तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि जो पीसी महालनोबिस थे इनका जो डेट ऑफ बर्थ होता है, इनकी जो डीओबी होती है, इनका जो जन्म दिवस होता है यह भारत में हम किस रूप में मनाते हैं, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगला प्रश्न है, भारत में वित्तीय आपातकाल की घोषणा अब तक कितनी बार की गई है? तो भारत में वित्तीय आपातकाल की जो घोषणा अब तक एक बार भी नहीं की गई है, तो राइट आंसर आपका जाएगा कभी भी नहीं। यहाँ पे आप देखिएगा आर्टिकल 360 का संबंध है वित्तीय आपातकाल से, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। लेकिन भारत में अब तक कोई फाइनेंशियल इमरजेंसी नहीं लगाई गई है, तो ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, सिलिकोसिस किस प्रकार की बीमारी, मतलब किससे संबंधित यह एक बीमारी है? तो सिलिकोसिस जो है यह एक फेफड़े से संबंधित बीमारी, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है। सिलिकोसिस जो है यह फेफड़े से संबंधित एक बीमारी है, यानी कि ऑप्शन आपका जो सी है बिल्कुल सही है, आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, एंजाइम क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आप याद देखिएगा यह जो एंजाइम होता है यह एक बायो उत्प्रेरक होता है। बायो मतलब याद देखिएगा जो एंजाइम होता है यह एक बायो उत्प्रेरक होता है, जो कर मतलब आप याद देखिएगा यह एक एंजाइम होता है, बायो उत्प्रेरक होता है, जिसको हम प्रोटीन मतलब <coughs> बायो उत्प्रेरक मतलब कि रासायनिक क्रियाओं को उत्प्रेरित उत्प्रेरित करने वाले प्रोटीन को कहते हैं हम एंजाइम। तो आप इसे याद देखिएगा यह एंजाइम जो होता है, यह एंजाइम क्या होता है, तो यह रासायनिक क्रियाओं को उत्प्रेरित करने वाला एक प्रोटीन होता है। आप याद देखिएगा यह जो होता है एंजाइम आपका रासायनिक क्रियाओं को उत्प्रेरित करने वाला यह एक प्रोटीन होता है। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एंजाइम जो होता है यह रासायनिक क्रियाओं को उत्प्रेरित करने वाला यह एक प्रोटीन होता है। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ऑप्शन आपका सी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। बायो उत्प्रेरक यानी कि रासायनिक क्रियाओं को उत्प्रेरित करने वाला यह एक प्रोटीन होता है एंजाइम। अगला प्रश्न आपका है, और एक तरफ पदार्थ दिए गए हैं और एक तरफ उनका उपयोग दिया गया है, तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो इसमें से आइए देख लेते हैं। तो यहाँ पे सिल्वर ब्रोमाइड के सामने दिया गया इसका उपयोग कृत्रिम प्रकाश संश्लेषण में, जो कि बिल्कुल ही गलत है। सिल्वर ब्रोमाइड का इस्तेमाल हम कहते हैं किसमें, तो फोटोग्राफी में किया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा फोटोग्राफी में किया जाता है सिल्वर ब्रोमाइड का इस्तेमाल। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। और सिल्वर आयोडाइड का इस्तेमाल किया जाता है कृत्रिम वर्षा में, लिथियम बाइकार्बोनेट का इस्तेमाल किया जाता है गठिया के उपचार में, दूधिया मैग्नीशिया का इस्तेमाल किया जाता है प्रति अम्ल यानी कि अम्लता दूर करने के लिए दूधिया मैग्नीशिया का इस्तेमाल किया जाता है। तो इस प्रकार चारों आपके सुमेलित हो गए हैं। सिल्वर ब्रोमाइड हो जाएगा फोटोग्राफी में, सिल्वर आयोडाइड हो जाएगा कृत्रिम वर्षा में, लिथियम बायोकार्बोनेट हो जाएगा गठिया के उपचार में, और दूधिया मैग्नीशिया हो जाएगा आपका प्रति अम्ल यानी कि अम्लता दूर करने के लिए दूधिया मैग्नीशिया का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये चारों आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, एक गिलास पानी पीने के लिए कितने कैलोरी ऊर्जा मिलती है? तो एक गिलास पानी पीने में हमें शून्य कैलोरी ऊर्जा मिलती है, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, शून्य कैलोरी। अगला प्रश्न है, लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम कहाँ पे स्थित है? <coughs> तो लाल बहादुर शास्त्री जो स्टेडियम है आपको मिलेगा हैदराबाद में, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, हैदराबाद में आपको मिलेगा लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम। तो आप इसे याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो लाल बहादुर शास्त्री जो स्टेडियम है आपको मिलेगा कहाँ पे? तो हैदराबाद में। अगला प्रश्न हमारा है, मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो मानवाधिकार जो दिवस है यह कब मनाया जाता है? तो मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है प्रतिवर्ष 10 दिसंबर के दिन। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, प्रतिवर्ष 10 दिसंबर के दिन अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस जो है प्रतिवर्ष 10 दिसंबर के दिन मनाया जाता है। तो आप इसे याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके बाद अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित प्रदूषक एजेंटों में से कौन सा जो प्रदूषक एजेंट है ओजोन परत में छेद बनाने के लिए जिम्मेदार है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो ओजोन परत में छेद बनाने के लिए कौन सा प्रदूषक जिम्मेदार इसमें से है? तो सी एफ सी यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन। आप याद देखिएगा, क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है यह ओजोन परत में छेद बनाने के लिए सबसे ज़्यादा जिम्मेदार प्रदूषक है, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, सी एफ सी यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगला है, संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय आपसे पूछा जा रहा है। तो संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय आपको मिलेगा न्यूयॉर्क शहर में, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, न्यूयॉर्क शहर में आपको मिलेगा संयुक्त राष्ट्र का हेडक्वार्टर। तथा इसकी जो स्थापना की गई थी 24 अक्टूबर 1945 को, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न है, आपको बताना है निम्नलिखित में से किसको विधानसभा का सत्रावसान करने की शक्ति दी गई है? Very very important.
तो विधानसभा का सत्रावसान कौन कर सकता है? तो उस राज्य का राज्यपाल, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, राज्यपाल को। अगला प्रश्न है, वह विटामिन जो शरीर में भंडारित नहीं होता उसका नाम बताना है। तो विटामिन सी है जो शरीर में भंडारित नहीं होता, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, विटामिन सी। अगला प्रश्न हमारा है, फाहियान निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में भारत आया हुआ था, आपको बताना है। तो जो फाहियान था यह किसके शासनकाल में भारत आया हुआ था? तो फाहियान जो था यह किसके शासनकाल में? तो चंद्रगुप्त द्वितीय। किसके? तो चंद्रगुप्त द्वितीय, जिसको हम विक्रमादित्य के नाम से भी जानते हैं, इसके शासनकाल में फाहियान भारत आया हुआ था। तो आप इसे याद रखिएगा, यह फेमस चीनी यात्री था फाहियान, जो चंद्रगुप्त द्वितीय यानी कि विक्रमादित्य के शासनकाल में भारत आया हुआ था। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तथा और हर्षवर्धन के शासनकाल में चीनी यात्री वेन सॉन्ग भारत आया था, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। अगला है, इसमें से किस राज्य की जो सीमा है वह बांग्लादेश से नहीं लगती, आपको बताना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो इसमें से मिजोरम की सीमा बांग्लादेश से लगती है, त्रिपुरा की लगती है, पश्चिम बंगाल की लगती है, लेकिन सिक्किम की जो सीमा है यह बांग्लादेश से टच नहीं होती। तो टोटल पांच राज्य हैं, जैसे मिजोरम, त्रिपुरा, असम, मेघालय और पश्चिम बंगाल। मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, असम और मेघालय, ये पांच राज्य जिनकी सीमा बांग्लादेश से लगती है, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश भारत के साथ सबसे ज़्यादा स्थलीय सीमा साझा करता है? तो बांग्लादेश जो है यह भारत के साथ सबसे ज़्यादा स्थलीय सीमा साझा करता है, यानी कि ऑप्शन आपका जो बी है बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस प्रदूषक के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम रोग होता है? तो जो ब्लू बेबी सिंड्रोम रोग होता है यह नाइट्रेट के कारण होता है, यानी कि ऑप्शन आपका जो ए है बिल्कुल सही है, नाइट्रेट के कारण। अगला प्रश्न हमारा है, एक मनुष्य के स्वस्थ आँख के लिए निकट बिंदु क्या होता है? तो एक मनुष्य की स्वस्थ आँख के लिए निकट बिंदु होता है आपका 25 सेंटीमीटर। क्या होता है? तो 25 सेंटीमीटर होता है निकट बिंदु। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? 25 सेंटीमीटर। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। इसके बाद अगला है, यहाँ पे विद्युत चालकता की यूनिट आपसे पूछी जा रही है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा म्यो। इस प्रकार लिखा था यह म्यो। तो जो म्यो होता है यह आपका विद्युत चालकता की यूनिट होती है, यानी कि इकाई होती है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न हमारा है, भारत में न्यूक्लियर विस्फोटक साधनों का परीक्षण कहाँ से किया जाता है, आपको बताना है। तो भारत में जो है न्यूक्लियर विस्फोटकों का जो परीक्षण या किया गया था कहाँ पे, तो आपका पोखरण से किया गया था। तो आप इसे याद देखिएगा, पोखरण से जो है भारत में न्यूक्लियर साधनों का जो है परीक्षण किया गया था। तो आप इसे याद देखिएगा, दो अभी तक इंपॉर्टेंट परीक्षण हमारे पोखरण में किए गए हैं। एक तो पहला था परीक्षण उन्नीस सौ चौहत्तर में, आप ध्यान दीजिए कहाँ गया, हाँ, एक पहला परीक्षण किया गया था उन्नीस सौ चौहत्तर में किया गया था, और दूसरा किया गया था उन्नीस सौ अट्ठानवे में। दोनों आपको याद रखना है। उन्नीस सौ चौहत्तर में जो पहला परीक्षण किया गया था पोखरण का, इसको नाम दिया गया था स्माइलिंग बुद्धा। क्या नाम दिया गया था? तो इसको नाम दिया गया था स्माइलिंग बुद्धा। और उन्नीस सौ अंठानवे का दूसरा पोखरण परीक्षण का नाम दिया गया था ऑपरेशन शक्ति। तो दोनों आपको याद रखना है। तथा स्माइलिंग बुद्धा ऑपरेशन जो नाम दिया गया था उन्नीस सौ चौहत्तर का प्रथम पोखरण परीक्षण था। इस समय किसकी सरकार थी? तो श्रीमती इंदिरा गांधी की सरकार थी। और जब दूसरा परमाणु परीक्षण किया गया था पोखरण में, जिसको ऑपरेशन शक्ति हमने नाम दिया था, उस समय अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी। तो दोनों आपको याद रखना है। परमाणु रिएक्टर में प्रमुख प्रयुक्त ईंधन कौन सा होता है, आपको बताना है। तो परमाणु रिएक्टर में प्रयुक्त ईंधन कौन सा इसमें से है? तो यूरेनियम, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, यूरेनियम। अगला प्रश्न हमारा है, न्यूक्लियर रिएक्टर में भारी जल, जिसको हम डी टू ओ के नाम से भी जानते हैं, इसका इस्तेमाल किस रूप में किया जाता है? तो न्यूक्लियर रिएक्टर में भारी जल का जो इस्तेमाल है यह मंदक के रूप में किया जाता है, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, मंदक के रूप में। अगला प्रश्न है, प्राकृतिक रेडियो एक्टिवता की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो प्राकृतिक रेडियो एक्टिवता की जो खोज की गई थी हेनरी बैकरेल के द्वारा, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, हेनरी बैकरेल, यानी कि ऑप्शन बी। अगला प्रश्न हमारा है, प्रिंस ऑफ वेल्स कप का संबंध किससे है? तो प्रिंस ऑफ वेल्स कप का संबंध आपका हॉकी से, यानी कि ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है, हॉकी। एमनेस्टी इंटरनेशनल का एक मतलब एमनेस्टी इंटरनेशनल एक संगठन है जो जुड़ा हुआ है। तो जो एमनेस्टी इंटरनेशनल यह मानव अधिकारों के संरक्षण से संबंधित, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, मानव अधिकारों के संरक्षण से संबंधित है आपका एमनेस्टी इंटरनेशनल, यानी कि ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा लंदन शहर में। कहाँ पे? तो लंदन में आपको मिलेगा एमनेस्टी इंटरनेशनल का हेडक्वार्टर। अगला प्रश्न हमारा है, सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी कहाँ पर स्थित है? तो सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी आपको मिलेगी गुरुग्राम में, यानी कि ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही, गुरुग्राम हरियाणा में। अगला है जो कि लास्ट प्रश्न आज का है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल था लॉर्ड कैनिंग। तथा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जब समाप्त हो जाती है तो इस गवर्नर जनरल के पद को समाप्त करके वायसराय का पद बना दिया जाता है तथा भारत का पहला वायसराय भी बनता है लॉर्ड कैनिंग। तो इसे भी आप याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो यह चौथे नंबर का हमारा जो टेस्ट था उसको हमने कंप्लीट कर लिया। I hope यह वीडियो आपको पसंद आएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.